दोस्तो नमस्कर आज हम एक ऐसे एपस के बारे से बात करने वाले हैं जिसका विग्यापन जिसका एड़वर्टाइजमेंट आप यूटूब पर डेली देखते रहते हैं और टीवी चैनल पर भी इसका विग्यापन देखते रहते हैं तो friends यह के ऐसा एपस है जो बहुत ही अच्छा cashback देता है जहां से आप mobile recharge करें डीटीएज recharge करें या फिर कोई भी utility आप payment करें ठीक है कोई भी utility friends यहां तक का आप किसी के account में भी money send करते हैं पैसे transfer करते हैं तो बहुत easily होता है बहुत simple तरीके से होता है और बहुत जल्दी confirm भी हो जाता है तो friends जैसा कि आप अभी यहां पे dashboard में देख रहे होंगे बहुत अच्छा-च्छा cashback 50%, 25, 30, 10% मतलब यह हर जगा पे कैसे cashback मिलता है तो इसकी पूरी जानकारी हम आगे आगे देंगे और जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और ध्यान से देखते रहे है फिर आप पूछना आपको पूछना ना पड़े कि कहां पे हमने क्लिक किया तो friends यहां पे देख सकते हैं mobile recharge, dts recharge, electricity, credit card, data card, gas, broadband, landline, insurance, water और google play Google play का भी आप payment यहां से कर सकते हैं बहुत आसानी से तो friends यहां account में भी किसी के transfer करने के लिए आप जो two account लिखा है वहां पे क्लिक करेंगे तो वहां से भी option मिल जाता है तो आईए friends आगे जानते हैं कि यह apps अगर आप first time use करेंगे तो आपको first time में ही बहुत अच्छा benefit मिलता है और अगर आप बार बार use करते रहेंगे तो भी आपको बहुत अच्छा benefit मिलेगा और friends इस app की एक खास बात है कि आप किसी के account number पे भी transition कर पाएंगे जैसे कि यहाँ पे किसी का account number पे हमको send करना है तो देख लेजिए यहाँ पे किसी का भी account number है तो उस पे account number पे हम send कर सकते हैं यह कैसे करना है send इसके लिए आपको और वीडियो मिल जाएगा हमारे channel पे इस से पहले भी हमने वीडियो upload कर चुका है और अगर आप चाहें तो description से आप link से डारेक्ट इंस्टाल कर सकते हैं और हमारा number मिल जाएगा वहाँ से contact भी करके पूछ सकते हैं है नव फ्रेंड्स तो और आगे ज्यानिए पहले तो हम बता देते हैं प्रूफ यह देखे है यह हमने कल रात में किया है 399 का जियो का रिचार्ड जिस पे उपर वाला 30 रुपए का cashback मिला हुआ है तो फ्रेंड्स 399 मतलब 400 रुपए में 30 रुपए का आप सोच रहे होंगे कितना छोटा amount है कितना छोटा amount नहीं है इस से ज्यादा का cashback अभी कोई देता भी नहीं है ठीक है अभी हम आपको और दिखाते हैं यह देखिए यह 199 का रिचार्ड हुआ था मतलब 200 का इस पे 15 रुपए का cashback कल ही के date में हुआ है और देखिए इधर payment हुआ है 9300 किसी के account में हमने डाला है जो cancel हुआ था उसके बाद फिर से उसका उपर में देखिए 9300 रुपए का 21 अक्टूबर को send हो गया है किसी से receive हुआ है 1000 फिर receive हुआ है 4300 पांच हजार receive हुआ है 1000 पैड हुआ है DTH का रिचार देखिए 100 रुपए का रिचार्ज हुआ है उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे 16 अक्टूबर को ही 20 रुपए का cashback मिला है तो friends 100 रुपए में 20 रुपए का कौन देता है ऐसा कोई नहीं देता है ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा transaction होता है हमको तो बहुत अच्छा लगता है यह अगर आपका payment जैसे आप देखे flip card को हमने payment किया था 649 रुपए का और यह वापस भी हो गया था 649 रुपए का जब वहाँ payment हुआ था लेकिन हम समान नहीं ले पाए तो हमारा पैस वापस हो गया था ठीक है friends तो यह बहुत ही अच्छा apps है इस apps से आज आप बहुत smoothly आप transaction क कर पाएंगे किसी को भी पैसा transfer करना है या लेना है तो friends इसमें दो तरह के transaction हो सकते हैं एक तो आपके account से link रहेगा एक तो बिना account से link रहेगा तो इसको install करते समय आपको ध्यान रहना चाहिए कि आप अपना account पे जो number link है जो mobile number आपका account में registered है वही mobile number से आप यहाँ पे भी account बनाई है अगर आप ऐसा नहीं करते हैं अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको थोड़ी सी problem हो जाएगी और हम आपसे यह कहना चाहते हैं कि आप जिस mobile number से इसको registered करेंगे confirm करेंगे उस mobile number पे main balance होना जरूरी है डेड़ रुपए का ठीक है message का charge जो लगता है अगर आप का message का tariff होगा तो कोई problem नहीं है लेकिन कुछ balance होना चाहिए जिससे वो message send हो सके ठीक है तो और भी बहुत कुछ खास बात रहता है जो की use करते करते समझ में आते जाता है तो यह हम आपको यही बताना चाहेंगे कि इसके अंदर से आप जो भी recharge करेंगे जब भी आप transaction करेंगे तो transaction करते समय आप ध्यान रखिए जब भी आप transaction करते हैं तो यहाँ पर एक बात याद रखिएगा कि कोई भी transaction जब तक successful ना हो जाए तब तक कि आप बेक ना कीजिए देखिए यहाँ पर आप नंबर डालिए नंबर डालते ही आपको यहाँ पर पुरा यहाँ देखिए यह जो नाम लिखा हुए दिपकसाउ यहाँ पर आप क्लिक करेंगे फोन बुक जो दिख रहा है वहाँ पर क्लिक करेंगे वहाँ पर नंबर डालने का option देता है नंबर डालेंगे जैसे ही आप वह अपने से यहाँ पर ले लेगा कि कौन सा company का mobile नंबर है और कौन से state का है तो उसके बाद यहाँ पर आप amount डाल के बाद यहाँ से रिचार्ज करके यहाँ बेंक लिखा है उसके निचे रिचार्ज वह क्लिक कर दिजिए अभी वालेट में देखे 5,792 रुपए का यहाँ पर वालेट में बैलेंस है है ना तो इस तरह से आप mobile रिचार्ज कर सकते हैं डिटी एच रिचार्ज कर सकते हैं खेर हम सब के लिए आप एक एक वीडियो भी अपलोड कर देंगे जिससे आपको परसानी ना होगी और फ्रेंड्स जो नए रहेंगे उनके लिए देख सकते हैं यहाँ पे बहुत अच्छा अपर आता है अगर आप वालेट में अपलोड करते हैं तो आपको cashback मिलता है यहाँ पे आप देख सकते हैं यह देखिए 75 रुपाय का cashback है यह जीयो का recharge पहली बार करने से और देखिए सेकेंड में दिखा रहा है एया टेल का recharge 75 रुपया cashback 349 रुपाय के recharge पे और 50 रुपया cashback है 349 से कम पर और यहाँ पे देखिए आप अगर send money via UPI and get 50% cashback तो यह first transaction पे आपको 75 रुपया का cashback मिलता है और up to 50 रुपीज on fifth transaction तो पांचवा transaction पे आपको 50 रुपया का मिलता है तो friends यह बहुत ही अच्छा apps है और यहाँ पे आप जीयो क्या आप हर एक company का recharge करके आप अपना cashback ले सकते हैं और यह बहुत अच्छा system है cashback का यहाँ पे आप देख सकते हैं टाटा इसकाई का recharge करने से 100 रुपीज का cashback है उसके बाद और भी बहुत सारा Oda phone का है 20 रुपीज cashback है तो मतलब यहाँ पे सभी company का recharge उपलब्द है और सभी company के लिए cashback भी उपलब्द है तो friends ऐसे apps के लिए आप ज्यादा लेट ना कीजिए देरी ना कीजिए और जल्दी से जल्दी इस apps को install कीजिए और जल्दी से जल्दी आप भी cashback का लाब उठाएं ओके friends थाइंक यू अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो इन्फोर्मेशनल लगती हो तो आप like कीजिए ज्यादा ज्यादा share कीजिए और अगर आप first time हमारे चैनल पे वीडियो देख रहे होंगे तो subscribe करके घंटी का निसान जरूर दबाएं जिससे कि आपको next वीडियो अपलोड होते ही तूरंत मैसेज मिल सके ओके फ्रेंड्स थैंक यू